असलाम अलेकुम आज मैं बनाने जा रहे हूँ चिकन ट्रिपल सांविच उसके लिए जो मैंने समाल लिया है यहां पे आइसबर्ग है आप चाहें तो लेटेस ले सकते हैं अगर वो भी नहीं है तो कैबिच के पत्ते ले सकते हैं यहां पे चीज भाएम है मैंने सुल इस्टेल करें अचेज हैं यहां पसल जाऴ क्यूब है तो आपसे क्ज है तो समघ उससे ग्रिट करके ले सकते हैं यहां दो ट्यूबाऻ बाल ब्राइज निया है अगर मुझे मै आपको बता दूगी покशनिंगी अर यहां चिकिन भाजिन और पैपर डालके, बॉइल करके से श्रेट कर लिया है, यहां पर ब्राउन ब्रेड है, अगर आप वाइट यूज करना चाहते हैं, तो वाइट यूज कर सकते हैं, मैंने यहां सॉल्ट लिया है, तेस्ट के अकॉरिंग, आप सॉल्ट थोड़ा समाल के डालें, क्यूंकि हम च अगर आप चाहें तो इसे हाँ से चॉप कर सकते हैं, पर टाइम बचता है, इसलिए मैंने मिक्सी में घुमा लिया, मियॉनिस जो हमने लिया था, इसे सैक में डालना है, अगर मियॉनिस थोली कम पली तो मैं आपको बता दूंगी, पैपर एंड सॉल्ट, इसे डालके अच् अच्छे से मिक्स कर लिया, अब चली बनाते है, मैंने ब्रैट के कॉर्नर को कट कर दिया है, और ये तीन ब्रैट के स्लाइस है, तो अब हमेसे इस पे बटर लगाना है, ब्रैट में मैंने बटर लगा लिया है, ये अग और मियॉनिस है, जितना आपको लेना है अब उसे सा इस तरीके से यह दूसरी ब्राट की स्लाइस है इसको मैं रखोंगे इसको मैं रखोंगे इस पे मैं आइसबर्ग में करियों इस पे यह लाटस थोड़े सी चिक्किन इस पे मैं आइसबर्ग रख दिया है थोड़े से चिक्किन रख दिया है और यह गई स्लाइस चेज और यह थर्ड लेयर ब्रेट का इस तरीके से हमें सैन्विच सारी बना लेनी है यह देखे मेरी चिक्किन ट्रिपल सैन्विच तेयार हो गई बनकर रोज रोज रमजान में फ्राइड आइटम खाके दम बोर हो जाए तो बस आप यह बना ले और अगर आपको यह रैसिपी अच्छी लगते है तो अपने फ्रेंज को अपने फैमिली में शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाएं जिस उसका नोटिफिकेशन मिल जाए नेक्स वीडियो में मिलते हैं इंशाला जल्दी अल्ला हाफिज